असलाम अलेकम मैं हूँ शबीर सर्म बती और आप देख रहे हैं अपना फेवरेड यूट्यूब चैनल आज का मारा टोपिक बहुत इंट्रस्टिंग और यूसफुल है और टोपिक है फॉर्मेट पेंटर बिफोर स्टार्ट प्लीज सब्सक्राइब माई यूट्यूब चैन स्पेशली जब आपने एक जगह पे अपना टाइम लगाया है डेटा को फॉर्मेट करने के लिए और आप दुबारा सेम फॉर्मेटिंग किसी दूसी जगह पे करना चाहते हैं तो आपको दुबारा टाइम जाया नहीं करना चाहिए तो जैसे कहते हैं डांट री बना हुआ है उससे हम यूस करना चाहिए तो यह फंक्शन बहुत ही कारामद है बहुत ही यूसफुल है जब हमने एक जगह से डाटा को नहीं सिर्फ फॉर्मेटिंग को कॉपी करना है और दूसरी जगह पे से अपलाई करना है एक बात ज्याद रखने वाली है कि बना है इस शीट से दूसरी शीट पर नहीं कर सकते हैं और इसके साथ साथ हमारे पास Google Doc है हमारे पास Google presentation है हम इनमें भी इस फंक्शन को यूस कर सकते हैं यूस बिल्कुल सेम है एक मर्यपास सोर्स फॉर्मेटिंग है और एक महने पर destination है source से copy करना है destination से apply करना है it's practice time let us see how to use this feature ये मैंने पहले से एक subject ship बना रखी है जिस पे हम किसी दूसरी किसी दूसरे tab से format को copy करके इसके उपर piece करने की practice करेंगे देखेंगे कि वो format किस तरीकी से use होता है ये मैं रपस औरड़ी एक sheet बनी है मैं रिचाता हूँ कि जो ये formatting है as it is ये copy हो जाए मेरी इस sheet पे same data है data different भी हो सकता है लेकिन अभी मैंने example के लिए same data रखा है आप इस सारे के सारे को select करें उसके बाद इस format vendor पे click करें और click करने के बाद दुबारा आप destination पे जाएंगे ये source है destination पे जाएंगे और just click कर देंगे आप देख सकते हैं कि उसने 100% format यहां से उठाया है और उसने इसे paste कर दिया है इस sheet के उपर ठीक है तो इसके साथ साथ मैं आपको यह भी बताता चलूं कि अगर मारे पस जो जो formatting है एक ही sheet में है तो भी हम कर सकते हैं उसके अंदर ही मसला हम कोई भी एक example ले लेते हैं जैसे के हमने पहले देखा था यह वाली sheet है तो यहां पर मारे पास औरड़ी कुछ currency format, percentage format और यह पड़े हुए है let us say मैं यह number लिखता हूँ इस पर मैंने percentage लगानी है जहां percentage है उसको just click करें उसके बाद format paint को click करें इसके उपर click कर दें वह आपको उसी format में convert कर देगा, अगर मैं एक number लेता हूँ इस पर मैंने dollar sign लगाना है तो आप यह वाला या कोई भी आप उसको select करें उसके उपर dollar sign लगाना है अगर मैंने scientific format लगाना है तो आप कोई भी एक number बड़ा सा type करें और उसके उपर आप इसको click करके आप उसको apply कर सकते हैं कि इसी तरह date का है यहां पर देखें यह date यहां पर different है format और यहां पर date का format different है आप इस पर click करें और इसके उपर apply कर दें या आप इसके उपर click करें copy करें और सारे के उपर इससे apply कर दें तो यह सब के उपर apply हो जाएगा very simple very useful time saving really really very good functional very powerful function टेक्यू वरे मच्च फर वाचिंग इस वीडियो मिर्वानी फर्मा कर इस चैनल को सब्सक्राइब करें और उसके सांसा इस वीडियो को लाइक करें और इस वीडियो को ज्याद़ से ज्याद अपने दिद्धु अपरेंद फैमिली मेमरी आप शेयर करें